नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news 24 और मैं हूं आपके साथ श्वेता मिश्रा। बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री और राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी ने एक बार फिर INDIA गठबंधन पर जोरदार हमला बोला है। उन्होंने कहा कि INDIA गठबंधन सिर्फ बीजेपी विरोधी नहीं बल्कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और सनातन धर्म के भी विरोधी हैं। बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री एवं राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी ने दिल्ली में हुई INDIA गठबंधन की कोऑर्डिनेशन कमेटी की बैठक के बाद बुधवार को बयान जारी करते हुए निशाना साधा। कहा कि विपक्षी दलों की समन्वय समिति की पहली बैठक नेतृत्व, सीट साझेदारी और सनातन धर्म के मुद्दे पर कोई फैसला लेने या रुख तय करने में पूरी तरह टाई टाई फिस हो गई है। सुशील कुमार मोदी ने कहा कि समिति से आशा थी कि वह गठबंधन के नेतृत्व के लिए नीतीश कुमार के नाम पर मुहर लगाएगी, लेकिन बेंगलुरु, मुंबई की तरह दिल्ली बैठक से भी जेडीयू को निराशा मिली। उन्होंने कहा कि एक दिन पहले जेडीयू अध्यक्ष और समिति के सदस्य ललन सिंह पीएम पद की दावेदारी करते हुए पटना में नीतीश कुमार का बायोडाटा जारी कर रहे थे। इस बैठक को लेकर बीजेपी नेता ने कहा कि समन्वय समिति ने सनातन धर्म संबंधी द्रमुक के बयान की निंदा तक नहीं की, जिससे स्पष्ट है कि INDIA गठबंधन केवल बीजेपी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विरुद्ध नहीं बल्कि सनातन धर्म विरोधी है। कहा कि जो लोग पांच राज्यों में इसी साल होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए सीट साझेदारी कर रहे हैं, उन पर फैसला नहीं ले पाए, वे लोकसभा चुनाव में साझा उम्मीदवार कैसे तय करेंगे। सुशील मोदी ने आगे कहा कि आसन्न चुनाव वाले दो राज्यों में केजरीवाल की पार्टी ने 10-10 सीटों पर अपने उम्मीदवार अकेले ही तय कर लिए। उधर हाल के उपचुनाव में गठबंधन के दल पश्चिम बंगाल और केरल में एक दूसरे के खिलाफ मैदान में थे। समन्वय समिति की बैठक में न ललन सिंह पहुंचे न ममता बनर्जी के प्रतिनिधि। वहीं माकपा ने अब तक अपना प्रतिनिधि भी तय नहीं किया है। उन्होंने कहा कि जब तक राहुल गांधी, लालू प्रसाद यादव, नीतीश कुमार और ममता बनर्जी जैसे शीर्ष नेतृत्व की बैठक नहीं होगी, तब तक समन्वय समिति की बैठक एक चाय पार्टी से ज्यादा मायने नहीं रखती। एक बार फिर से बता दूं कि बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री एवं राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी ने दिल्ली में हुई INDIA गठबंधन की कोऑर्डिनेशन कमेटी की बैठक के बाद बुधवार को बयान जारी करते हुए निशाना साधा। उन्होंने कहा कि विपक्षी दलों की समन्वय समिति की पहली बैठक नेतृत्व, सीट साझेदारी और सनातन धर्म के मुद्दे पर कोई फैसला लेने या रुख तय करने में पूरी तरह टाई टाई फिस हो गई। सुशील कुमार मोदी ने कहा कि समिति से आशा थी कि वह गठबंधन के नेतृत्व के लिए नीतीश कुमार के नाम पर मुहर लगाएगी, लेकिन बेंगलुरु, मुंबई की तरह दिल्ली बैठक से भी जेडीयू को निराशा मिली। उन्होंने आगे कहा कि एक दिन पहले जेडीयू अध्यक्ष और समिति के सदस्य ललन सिंह पीएम पद की दावेदारी करते हुए पटना में नीतीश कुमार का बायोडाटा जारी कर रहे थे। इस बैठक को लेकर बीजेपी नेता ने कहा कि समन्वय समिति ने सनातन धर्म संबंधी द्रमुक के बयान की निंदा तक नहीं की, जिससे स्पष्ट है कि INDIA गठबंधन केवल बीजेपी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विरुद्ध नहीं बल्कि सनातन धर्म विरोधी है। बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री एवं राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी का साफ तौर पर कहना है कि INDIA गठबंधन सिर्फ बीजेपी विरोधी नहीं बल्कि सनातन धर्म विरोधी है। बाकी इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहें ek news24. अगर आप ये वीडियो हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें और अगर यही वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।